आज हम लोग जो बच्चे सेमेस्टर 5 में है, B.COM semester 5 Vinoba university में, उनका एग्ज़ाम आने वाला है और उनके लिए Commerce World Hazaribagh एक मॉडल पेपर बना कर ला रहा है। और ये एक अकेला मॉडल पेपर नहीं है, Commerce World Hazaribagh हर सब्जेक्ट का 3 से 4 मॉडल पेपर लेकर आएगा और मॉडल पेपर में क्वेश्चन भी होंगे, उसका आंसर भी होगा और ये हर बच्चे के लिए अवेलेबल है आपके पास। अगर आप चाहते हैं, जो Commerce World के स्टूडेंट हैं उनको तो Commerce World Hazaribagh के एप्लीकेशन में उनके अपने बैच में मिल जाएगा। जो बच्चे Commerce World के स्टूडेंट नहीं हैं, अगर वो भी चाहते हैं इस क्वेश्चन का या पीडीएफ का पूरा सॉल्यूशन तक पहुँचे, तो उसके लिए हमारे स्टोर सेक्शन में उसके लिए क्या करना होगा, जो Commerce World के स्टूडेंट नहीं हैं वो प्ले स्टोर में जाएंगे, प्ले स्टोर से Commerce World Hazaribagh का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद सामने उनको दिखेगा semester 5 B.COM semester 5 model paper और सारे सब्जेक्ट का मॉडल पेपर उसमें अवेलेबल रहेगा, वो चेक कर लेंगे और सारे सब्जेक्ट का मॉडल पेपर, ये जो पीडीएफ देख रहे हैं वो पीडीएफ क्वेश्चन और आंसर के साथ उनके पास हमेशा अवेलेबल रहेगा। वहाँ एक मिनिमम फ़ी रहेगा, वो पे करने के बाद आप आराम से उसका फ़ायदा ले सकते हैं। जो बच्चे फ़ोन पे यूज़ नहीं करते हैं वो हमारे नंबर पे कांटेक्ट कर लेंगे, हम उनको बैच में ऐड कर देंगे ताकि उन तक ये सारा मॉडल पेपर पहुँच जाएगा। तो उसी सिलसिले में आज हम लोग ऑडिट का मॉडल पेपर 1 लेके आए हैं। हर सब्जेक्ट का मॉडल पेपर आएगा, चाहे ऑडिट हो, चाहे को-, कॉस्ट सीएमए हो, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग हो, या financial management and financial services हो, या कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग हो, या साथ ही साथ कुछ, अ, कॉलेजेस जो है अपने स्टूडेंट को स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग दिया हुआ है, तो स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग का भी पीडीएफ और मॉडल पेपर मिल जाएगा। मॉडल पेपर ये बना कैसे था, तो ये मॉडल पेपर बना है इस यूनिवर्सिटी में प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको लेके बनाया हुआ है। तो जो क्वेश्चन पिछले साल पूछा हुआ है, यानी इससे पीछे पिछले वाले साल में जो 2-3 साल पहले पूछा हुआ क्वेश्चन है उसको मि-, मिक्स करके और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का सेट बनाया गया जिसका आंसर भी आपके सामने दिया हुआ है और ये मॉडल पेपर इसी तरह से तैयार किया गया। तो तीनों का तीनों मॉडल पेपर जो है कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है और कुछ Commerce World का अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आप तय मानिएगा कि थ्योरी वाले सब्जेक्ट में इससे बाहर कहीं भी नहीं जाएगा। अगर आप इसको पढ़ लेते हैं, अच्छे से तैयार कर लेते हैं, तो श्योर रहिएगा कि इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा। अब लिखने का ताकत आपका है, जितना लिख सकते हैं उतना ही बेहतर आप मार्क्स लाएंगे। इसलिए क्वेश्चन तो सॉलिड आएगा, सारा आएगा, लेकिन आप लिखने का ताकत रखिएगा। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज ऑडिट का मॉडल पेपर मॉडल सेट 1। तो मॉडल सेट 1 में ऑडिट का आप लोग का एग्जाम पैटर्न तो जानते हैं कि 8 क्वेश्चन टोटल पूछा जाता है। क्वेश्चन वन, वन कंपलसरी होता है, बाकी जो रिमेनिंग 7 क्वेश्चन होंगे उसमें से 3 का आंसर आपको करना होता है। तो चलिए देखिए उसी सिलसिले में हमारा लोग ट्रू फॉल्स फर्स्ट क्वेश्चन जो होता है वो 2-2 नंबर का होता है, ट्रू फॉल्स करके यहाँ दिया हुआ है। तो एक एक करके हम लोग देखते चले जाते हैं क्या क्या दिया हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि ट्रू फॉल्स में कि auditing is extensive examination of entries. क्या लगता है ऑडिटिंग के अंदर किसी भी अकाउंटिंग का या किसी भी लेन देन का गहन जांच किया जाता है?
अकाउंटिंग ऑडिटिंग के अंदर क्या किया जाता है? एक्सटेंसिव एग्जामिनेशन होता है, गहन जांच होता है या नहीं होता है? तो बिल्कुल ये ट्रू है, क्योंकि कभी भी ऑडिट करने का मतलब ये होता है कि किसी भी ट्रांजेक्शन का डिटेल स्टडी करेंगे और डिटेल स्टडी करने के लिए हम लोग ऑडिटिंग करते हैं, तो ये ट्रू है। दूसरा बोलता है ऑडिटिंग इज लग्जरी, अंकेक्षण विलासिता है। अब यहाँ पे देखिए जगह छोड़ दिया, बाकी सबका आंसर किया हुआ है, लेकिन यहाँ जगह छोड़ा हुआ है क्योंकि ये दो हो सकता है। अगर हम स्मॉल बिजनेस की बात करें, छोटे बिजनेस की बात करें तो उसके लिए ट्रू हो जाएगा। वो बोलता है हाँ सर मेरे लिए कोई ज़रूरत नहीं ऑडिट कराने का, पान दुकान खोल के बैठा उसको ऑडिट कराने की क्या ज़रूरत है, छोटा बिजनेस खोल के बैठा उसको ऑडिट कराने की क्या ज़रूरत है, पार्टनरशिप बिजनेस भी अगर छोटा है तो उसको ऑडिट कराने की ज़रूरत नहीं है। तो स्मॉल बिजनेसमैन बोलेगा हाँ लग्जरी विलासिता है। विलासिता का मतलब क्या होता है कि कोई ज़रूरी नहीं है, फालतू का है ये। तो छोटे बिजनेसमैन बोलते हैं कि नहीं फालतू का चीज़ है ऑडिट। लेकिन बताइए अगर हम बिग बिजनेस की बात करें, बड़े बिजनेसमैन की बात करेंगे तो बड़ा बिजनेसमैन क्या बोलता है? ऑडिट कराना लग्जरी है उनके लिए, ऑडिट कराना बड़ा बिजनेस क्या बोलता है? कंपलसरी है। तो अगर हम बड़े बिजनेस के हिसाब से देखें तो फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि बड़े बिजनेसमैन को ऑडिट कराना कंपलसरी, ऑडिट कराएगा तभी उसको पता चलेगा कि उसके बिजनेस का रियल पोजीशन क्या है। अब यहाँ आपको क्या सोचना है, क्वेश्चन तो दोनों दे दिया है, स्मॉल बिजनेस सोचेंगे तो ट्रू हो जाएगा, बिग बिजनेस सोचेंगे तो फॉल्स हो जाएगा। तो याद रखिएगा, अब ये तो हो गया कि हम लोग अपने से बना दिए, एग्जाम में अगर आ गया है सही तो आप क्या लिखोगे, तो आप स्मॉल नहीं हमेशा बिग बिजनेस सोच के चलो, क्योंकि हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं ऑडिट, और ऑडिट जब भी होता है तो किसके लिए होता है, बड़े बिजनेसमैन के लिए। तो बड़े बिजनेसमैन मान के हम लोग इसको फॉल्स मानेंगे, कोई दिक्कत है। थर्ड क्वेश्चन क्या है, <clears throat> chartered accountant is a professional auditor. एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रोफेशनल ऑडिटर होता है? बिल्कुल, जो भी लोग प्रोफेशनल ऑडिटर होते हैं there must be a chartered accountant. जो भी प्रोफेशनल ऑडिटर होते हैं, पेशेवर अंकेक्षक होते हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि उन्हें चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए। जब तक आपके पास सीए की डिग्री नहीं रहेगी आप ऑडिटर नहीं बन सकते हैं। तो ऑडिटर बनने के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट की डिग्री होना अनिवार्य है, आवश्यक है। तो बोलता है कि अगर आप, अ, सीए या ऑडिटर बनना चाहते हैं तो उसके लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट की या सीए की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, तो ट्रू है। वैधानिक अंकेक्षण अनिवार्य होता है, लीगल जो ऑडिट होता है या स्टैट्यूटरी जो ऑडिट होता है वो कंपलसरी होता है। नाम ही है वैधानिक, मतलब कानूनी अंकेक्षण, तो कानूनी अंकेक्षण तो अनिवार्य है कि हर व्यक्ति को जो कानूनी अंकेक्षण है वो कराना पड़ेगा, तो ये भी ट्रू है। आगे बोलता है audit of partnership firm is compulsory. अभी तो बताए कि स्मॉल बिजनेस जो होगा, छोटा बिजनेस, चाहे पार्टनरशिप बिजनेस हो चाहे स्मॉल बिजनेस हो, जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप जिसको हम लोग बोलते हैं, सिंगल ऑनरशिप बिजनेस हो, उसके लिए ऑडिट कराना जरूरी नहीं। तो पार्टनरशिप बिजनेस के लिए ऑडिट कंपलसरी नहीं है।
ऑप्शनल है, पार्टनरशिप बिजनेस चाहे तो ऑडिट करा सकता है, नहीं चाहेगा तो नहीं करा सकता, तो ऑप्शनल है बट कंपलसरी नहीं है, इसलिए फॉल्स है। कोई दिक्कत है? अगर बोल देता कि partner audit of partnership firm is, ठीक है, नेसेसरी, तब क्या करते? कंपलसरी तो फॉल्स मार दिए कि नहीं कंपलसरी तो नहीं, अनिवार्य नहीं। अनिवार्य मतलब समझते हैं कि बिना ऑडिट कराए, जैसे कंपनी में देखिए ऑडिट अनिवार्य है कि बिना ऑडिट कराए कंपनी चल ही नहीं सकता, अगले साल बिजनेस करने के लिए इस साल का खाता ऑडिट कराना पड़ेगा, ये कंपलसरी है कि बिना ऑडिट का, जबकि पार्टनरशिप में ऑडिट कंपलसरी नहीं है बट नेसेसरी है, बट नेसेसरी है, अनिवार्य नहीं है लेकिन आवश्यक है। दोनों में थोड़ा अंतर है। अनिवार्य का मतलब है कराना ही पड़ेगा और आवश्यक का मतलब है कराओगे तो फायदा होगा, अच्छा होगा। तो बोलता है अगर लिख देता audit of partnership firm is necessary तो ये ट्रू हो जाता कि जी हाँ ज़रूरी है, पार्टनरशिप है ना, लफड़ा कहीं ना कहीं हो सकता है, कोई पार्टनर कुछ किया होगा तो पार्टनरशिप फर्म का ऑडिट नेसेसरी हो जाएगा, कंपलसरी नहीं होगा। Audit programme should be rigid, audit programme rigid होना चाहिए। ऑडिट प्रोग्राम आप सब पढ़े होंगे, ऑडिट प्रोग्राम रिजिड होना चाहिए या फ्लेक्सिबल होना चाहिए? बताइए ऑडिट प्रोग्राम क्या होना चाहिए? जो ऑडिट प्रोग्राम क्या होता है, ऑडिट करने से पहले जो हमारे पास ऑडिटर आते हैं, मान लीजिए हम 20 ऑडिटर को भेजे किसी जगह पे ऑडिट करने के लिए, बड़ा फर्म था, बड़ी कंपनी थी, उस जगह पे हम 20 चार्टर्ड अकाउंटेंट को या 20, अ, जो है छोटे-छोटे अपने जो ट्रेनर थे उनको भेजे जो इंटर्नशिप में रहते हैं ऑडिट करने के लिए। क्या लगता है वो बंदा अपने जाकर ऑडिट करेगा या प्रोग्राम बनाना पड़ेगा? प्रोग्राम बनाना पड़ेगा कि पहले ऑडिट क्या मैं सबसे पहले क्या करेंगे, दूसरा क्या करेगा, तीसरा क्या करेगा, चौथा क्या करेगा, सबको प्लान बना के देना होगा। मिस्टर राम कैश ऑडिट करेगा, कैश ऑडिट करने के लिए पहले क्या करेगा, दूसरा क्या करेगा, तीसरा क्या करेगा, चौथा, सबको प्लान बना के देना होगा। तो जो बोलता है कि ऑडिट जो हम प्रोग्राम तैयार करेंगे वो रिजिड होगा या फ्लेक्सिबल होगा, तो याद रखिएगा बहुत ज़्यादा रिजिड का ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिक्स होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाएगा तो कन्फ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि पता चला कि उसका काम वो कर दिया, उसका काम वो कर दिया, उसका काम वो कर दिया, तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। इसलिए बोलता है कि रिजिड बना के भेज दो, यानी फिक्स बना के भेज दो कि मिस्टर राम को ये 5 काम करने हैं, मिस्टर श्याम को ये 3 काम करने हैं। तो क्या होगा कि मिस्टर राम अपना 5 काम पर फोकस करेगा, मिस्टर श्याम आपका तीन, अपना 3 काम पर फोकस करेगा। तो आप इस सिलसिले में आप रिजिड को ट्रू मान सकते हो कि नहीं सही है। अगर हम माने तो ये रिजिड ट्रू है। Audit programme is oral, false. कभी भी ऑडिट प्रोग्राम होना चाहिए, क्या होना चाहिए, रिटर्न लिख के दीजिए ना, भूल जाएगा बेचारा। अब किसी को बताइए दिल्ली में किसी बिजली कंपनी को ऑडिट करने भेजिए और हम समझा के भेजिए, ये करना उतना छोड़ दिए ना। आपको सब्जी लाने में घर से अगर मिल जाए ना कि प-, 10 तरह का सब्जी का नाम दे दिया जाए कि इतना के जी इतना पौवा लेते हैं ना, मेरा दावा है कि मार्केट जाओगे भूल जाओगे, फिर फ़ोन करोगे। तो क्या होना चाहिए, जब सब्जी लाने में जो सामने दिख रहा है उसमें आप भूल गए कि कौन कितना खरीदना है, तो किसी को ऑडिट के लिए समझा के भेज दीजिएगा, समझ में आ जाएगा, तो उसको लिख के दीजिए ना।
कि जब तुम बैंक में जाओगे बाबू तो तुम कैश ऑडिट करोगे तो ये तीन चार पॉइंट है जिसको तुम देखना, चेक करना कि ये सब गलत तो नहीं, उसको लिख के दे दिए कि पहले इसका ऑडिट करना, फिर इसका करना, फिर इसका करना, फिर इसका। अब वो चेक बार बार देख रहा है, अच्छा ये वाला हो गया, दूसरा अगला मांगा डॉक्यूमेंट्स, ये डॉक्यूमेंट्स दीजिए, इसका ऑडिट करेंगे, फिर तीसरा बताया, फिर चौथा बताया। तो लिख के देने से ऑडिट प्रोग्राम आसान होता है और ऑडिटर को भी आसानी होती है। Vouching is the backbone of auditing, बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि ऑडिटिंग, ऑडिटिंग में करते मेन क्या है, ऑडिटिंग में मेन क्या करते हैं, वॉचिंग। वॉचिंग का मतलब होता है लेन देनों को वाउचर से मिलाना। The language of report should be simple और करेक्ट। जो आप पूरा ऑडिट करने के बाद रिपोर्ट तैयार करेंगे, ऑडिट रिपोर्ट, उसका लैंग्वेज सिंपल होना चाहिए और करेक्ट होना चाहिए, बिल्कुल सही है, साधारण होना चाहिए ताकि कोई भी आदमी आसानी से पढ़ सके, समझ सके कि आप क्या बोल रहे हैं। कहीं कोई दिक्कत है ट्रू में? अगला क्वेश्चन क्या है, audit of sole trade is compulsory, false. Sole trade का कंपलसरी है ऑडिट? नहीं, फॉल्स होगा। व्हाट, अब देखिए आगे हम लोग पहुंच गए, ये हम लोग का दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। कहीं कोई दिक्कत है? अगर हम लोग इस तरह से तीन सेट और करेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा, सारा का सारा कमांड में आ जाएगा जो छोटे-छोटे क्वेश्चंस होते हैं। अब चलते हैं आगे, अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए आपको तो भले चार ही आंसर करना है, आपको भले चार करना है, लेकिन कॉमर्स वर्ल्ड के मॉडल पेपर में आठ का आठ आंसर मिलेगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है ना, कहीं से भी आ सकता है। आपको एग्जाम में चार ही करना है, बट हम यहाँ आठ का आठ आंसर करके दिए हुए, पूरा आठ का आठ आंसर आपको मिलेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है two number, what do you mean by auditing, explain its objectives. Auditing क्या है और इसके ऑब्जेक्टिव बताइए। तो देखिए सबका परिभाषा दिया, ऑडिटिंग का डेफिनेशन दिया हुआ है, नैरो अप्रोच में भी और वाइडर अप्रोच में भी। ऑडिट का मतलब क्या होता है? ऑडिट का मतलब दो ही चीज़ होता है कि हम सबसे पहले जो ट्रांजेक्शन्स हुआ है उसका वॉचिंग करेंगे, वाउचर के साथ उस लेन देन को मिलाएंगे और देखेंगे कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है। अगर गड़बड़ी है तो उसको पकड़ेंगे और उसके मालिक को, उसके ऑनर को जो हमको ऑडिट करने का जिम्मा दिया है उसको बताएंगे रिपोर्ट लिख के कि आपके बिजनेस में ये ये समस्याएं हैं। कोई दिक्कत किसी को? अब चलिए आगे चलते हैं। तो क्या क्या डेफिनेशन दिया हुआ है? तो बोलता है अंकेक्षण से आशय व्यापार की पुस्तकों, खाता, खातों तथा प्रमाणकों की जांच से है। यानी क्या क्या चेक करना होगा? बुक्स, अकाउंट्स एंड वाउचर्स, ये चेक करना होगा ताकि यह पता लगाया जा सके कि व्यवसाय का सही और उचित चित्र प्रस्तुत करने हेतु बैलेंस शीट जो बनाया गया है वो नियमा-, नियमानुकूल बनाया गया है या नहीं। अकाउंटिंग में be defined as the examination of the books, accounts and vouchers of a business with a view to ascertaining whether or not the balance sheet is properly drawn up so as to show a true and correct view of the state of affairs या statement of affairs of the business. यानी एक बिजनेस का बैलेंस शीट सही तरीके से बनाया गया कि नहीं बनाया गया, उसके लिए books of accounts, ledgers and vouchers को सही से चेक करना ऑडिट कराता है।
देखिए छोटा और लिखा, लेखा पुस्तकों तथा उसके आधार पर यानी बुक्स ऑफ अकाउंट्स तथा इसके आधार पर जितने स्टेटमेंट बनाए गए हैं, जैसे पहला तो आप लेजर बनाए, लेजर के आधार पर ट्रायल बना, ट्रायल के आधार पर फाइनल अकाउंट बना, ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट, उसके आधार पर रेशियो एनालिसिस वगैरह हुआ। तो बोलता है कि हम सबसे पहले आपका बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करेंगे, फिर उसके आधार पर जो जो खाता बनाए होंगे सब चेक करेंगे। देखिए लिखा सबकी सत्यता की जानकारी के लिए की गई जांच क्या कहलाती है, अंकेक्षण। कि खाली बस हम लेजर चेक करके नहीं मानेंगे भैया, लेजर के आधार पर जो जो बनाए होंगे सब ना गलत हुआ होगा। अगर लेजर में कोई गलती हुई है तो लेजर के आधार पर जो जो बना है वो सब गलत है, और सबको चेक करने का पूरा जो काम है वो क्या कहलाता है, ऑडिट कहलाता है, अंकेक्षण कहलाता है। अंकेक्षण के उद्देश्य क्या है, क्यों अंकेक्षण करना चाहिए, तो आप सभी लोग जानते हैं। पहले हम लोग मेन ऑब्जेक्ट देख लेते हैं, मुख्य उद्देश्य क्या है। सबसे पहले मुख्य उद्देश्य क्या है जिसके लिए हम लोग ऑडिट करते हैं। दो ही मुख्य उद्देश्य है, यही यही दो काम के लिए हम लोग ऑडिट करते हैं। पहला मुख्य उद्देश्य क्या है, लेखा पुस्तकों की जांच, examination of accounting books. Check करो, जांच करो कि सही से लेखा पुस्तकें पुस्तकें रखे गई या नहीं रखी गई। वार्षिक विवरणों का सत्यापन, verification of final statement. Verification क्या होता है? वेरीफाई करने का मतलब होता है मिलान करना। वेरीफाई करने का मतलब क्या होता है, मिलान करना कि जो फाइनल स्टेटमेंट यानी ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बनाए गए हैं वो सही से बनाए गए कि नहीं बनाए, उसको वेरीफाई कर लीजिए, चेक कर लीजिए। जो एसेट्स दिख रहा है आपके बैलेंस शीट में वो एसेट सही है कि नहीं है, मिला लीजिए। तो मिला लेंगे कहाँ से, वाउचर से वेरीफाई कर लेंगे उसको। तो दो ही काम हम लोगों का ऑडिट का है कि पहले चेक करो बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, दूसरा वेरीफाई करो उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। उसके अलावा कुछ सहायक उद्देश्य है, सब्सिडी ऑब्जेक्टिव है, जो मेन ऑब्जेक्टिव नहीं है ऑडिट का, लेकिन उसके साथ सब सब्सिडी ऑब्जेक्टिव है जहाँ से हमको कुछ और भी फ़ायदा मिल जाता है अगर हम ऑडिट कराते हैं तो। ये सारे हमारे कोई उद्देश्य नहीं है, लेकिन सपोर्टिव ऑब्जेक्टिव है कि अगर हम अपना ऑडिट कराते हैं तो ये सारे फ़ायदे मिल जाते हैं। पहला है डिटेक्शन ऑफ एरर, अशुद्धि की खोज। अच्छा, अशुद्धि खुद मिल गया तो फिर उसको रोकेंगे, तो प्रिवेंशन ऑफ एरर। पहले अशुद्धि ढूंढेंगे, अशुद्धि, ध्यान दीजिएगा, ऑडिट हम लोग गलती ढूंढने के लिए करते ही नहीं है। बहुत लोगों को ये लगता है कि ऑडिट खाली गलती ढूंढने के लिए करते हैं। अगर ऐसा सोच के ऑडिटर करेगा तो गलती तो इंसान में है, भगवान में गलती है, भगवान से गलती होती है तो इंसान से तो होगी। तो गलती ढूंढने के लिए हम लोग नहीं करते, हम लोग चेक करते हैं उसका बुक्स ऑफ अकाउंट्स के कहीं कोई मिस्टेक अगर है तो उसको सुधारने के लिए बता दिया जाए कि भैया तुमसे गलती हो गई है, तुम इसको इम्प्रूव कर लो, सुधार लो। तो अगर गलती पता चल गया तो उसको ठीक करेंगे, प्रिवेंशन। फिर फ्रॉड को ढूंढेंगे, फिर फ्रॉड को ठीक करेंगे। एक साथ भी लिखा जा सकता था, detection of errors and frauds and prevention of errors and frauds. बात समझ गए? इसको आप बोल सकते हैं अशुद्धियों की खोज एवं रोक और छल कपट की खोज एवं रोक।
आगे क्या लिखा है? एडवाइस टू द मैनेजमेंट, प्रबंधकों आप क्या सलाह दीजिएगा? अगर मैनेजर आया आपके पास और बोला सजेस्ट कीजिए सर, आप ऑडिट किए हमारे बिजनेस का, हमको सलाह दीजिए कि क्या और हमको करना चाहिए ताकि हमारा बिजनेस और स्ट्रांग हो सके, अच्छा हो सके। तो एक डॉक्टर कैसे करता है, किसी व्यक्ति का पूरा शरीर चेक करता है तो डॉक्टर से उसका पूरा फैमिली मेम्बर पूछता है कि सर बताइए कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं, हमारा सब परेशानी है उसको कैसे ठीक है। डॉक्टर, डॉक्टर सब बताता है क्या क्या खाना है, कैसे खाना है, कैसे रहना है, कि क्या क्या करना है, एक्सरसाइज कौन कौन सा करना है, सब कुछ बताता है। उसी तरह से चार्टर्ड अकाउंटेंट आपकी कंपनी के हर चीज़ के बारे में जान रहा है, तो उसके मैनेजमेंट को एडवाइस देता है कि अगर आप ऐसे ऐसे करोगे तो आपकी कंपनी अच्छी करेगी, अच्छा परफॉर्म करेगी। अच्छा, ऑडिट कराने से कर्मचारी के दिमाग पर कुछ असर पड़ता है? हर दिन चेक कराइए हिसाब, हर दिन अगर चेक कराएगा ना तो बढ़िया बढ़िया बेईमान आदमी भी ईमानदार हो जाएगा, क्योंकि बेचारा वो मौका, ऐसा नहीं कि ईमानदार हो गया है, ईमानदार वो है नहीं, बेईमान है तो जिसके खून में बेईमानी वो ईमानदार है नहीं, बस डर इस बात का रह रहा है कि पकड़े जाएंगे, इसलिए वो ईमानदार हो गया और कुछ नहीं। सोचिए अगर रोज़ चेक हो तो चोरी खत्म हो जाएगा कि नहीं? इसका मतलब ये नहीं कि वो चोर नहीं है, आज भी लक्षण उसके अंदर है, लेकिन ऐसे माहौल में जी रहा है जहाँ रोज़ चेक हो रहा है, रोज़ चेक हो रहा है, तो उसको डर लगता है कि अगर हम पकड़े जाएंगे तो बदनामी हो जाएगी, उस डर से वो ख़त्म कर देगा। तो इसलिए बोलता है कि अगर आप लगातार ऑडिट करेंगे तो कर्मचारी पर नैतिक प्रभाव पड़ेगा, उसको लगेगा कि नहीं हम पकड़े जाएंगे तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी, और इसके कारण वो गलत नहीं करेगा। आज सरकारी विभाग में इतना भ्रष्टाचार क्यों है? क्योंकि कोई चेक नहीं करता। अगर किसी दिन चेक कर दिया और लगातार पकड़ते जाइए और उसकी बेइज्जती होते जाए, पेपर में छपवाते जाइए और नीचे एक लाइन और लिखवा दीजिए कि भ्रष्टाचार, सो समाज में ऐसा माहौल बना दीजिए कि भ्रष्टाचारियों के साथ रिश्ता तोड़ दे लोग। देखिएगा उसके बाद भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। अगर तुम्हारे पास खूब पैसा लेकिन तुमको कोई आदमी बोले कि तुम भ्रष्टाचारी हो, तुमसे हम बातें नहीं करेंगे, तुम मेरे रिश्तेदार नहीं हो, तो उस दिन भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। क्योंकि लोगों को लगेगा अब हमको समाज में जीना ना, अकेले जी के क्या करेंगे, कौन पैसा लेके क्या करेंगे जब समाज मेरे साथ नहीं। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तो ये बोले यहाँ एम्प्लॉय के साथ होता है, मॉरल इफेक्ट पड़ता है। दूसरा क्या है, कानून का अगर आदेश है कि ऑडिट कराना है तो वो इसलिए हम लोग कराते हैं, कानून का आदेश मानते हैं। बहुत सारे लोग इसलिए ऑडिट कराने के कानून का आदेश मानते हैं मैक्सिमम लोग। उसके आगे क्या लिखा है, ईजी टू सेटिस्फाई, या बोलता है to satisfy the government authority. हम सरकारी अधिकारी को संतुष्ट करना चाहते हैं इसलिए ऑडिट कराते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ जो इन्वायरमेंट है वो हेल्दी रहे, अच्छा रहे, इसके लिए हम ऑडिट कराते हैं। सामाजिक उद्देश्य क्या है, सोशल ऑब्जेक्टिव, समाज को क्या फ़ायदा हो बताइए तो, समाज को क्या फ़ायदा अगर हम ऑडिट कराएंगे तो अपने बिजनेस का। तो पहला भैया, अगर हम अपने बिजनेस को ऑडिट कराएंगे तो जो व्यक्ति हमारे बिजनेस में पैसा लगा है उसका पैसा सुरक्षित रहेगा कि नहीं, कोई दिक्कत है? जो व्यक्ति हमारे यहाँ पैसा लगाया है उसका पैसा सेफ है। हम लगातार ऑडिट कराते जाएंगे तो हमको समझ में आता जाएगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है। इससे क्या होगा कि इन्वेस्टर का पैसा प्रोटेक्ट रहेगा। उसके बाद बोलता है प्रोटेक्टिंग अगेंस्ट इवेजन, टैक्स चोरी नहीं कर सकता, कर चोरी से सुरक्षा। अगर लगातार ऑडिट होता जाएगा तो कैसे टैक्स चोरी कर लीजिएगा बताइए। ऑडिट किया हुआ फर्म आपको बता रहा है या ऑडिटर आपको बता रहा है कि आप छः करोड़ कमाए हैं तो क्या बचा लीजिएगा आप, अगर हमारा सतीश कुमार का कोई इनकम चेक नहीं होता है इसीलिए और सतीश कुमार टैक्स बचा सकते हैं, लेकिन जिसका रोज़ इनकम हर साल इनकम चेक होता है वो टैक्स बचा लेगा? कोई उपाय नहीं। हम लोग बचा सकते हैं क्योंकि हम लोग को कोई बोलते पूछने तक नहीं आया कितना कमाया, हम बता सकते हैं, हम झूठ बोल सकते हैं, कम कर सकते हैं टैक्स। लेकिन जिसका हर साल हिसाब किताब चेक हो रहा है उसके लिए संभव नहीं कि वो टैक्स चोरी कर लेगा। बात समझ गए? लेकिन अगर किसी कंपनी का कोई हिसाब ही चेक नहीं हो रहा, बस वो बोला कि तुम अपने मन से जो बोलोगे वही इनकम है, तो एक तो आधा बोलेगा, दस कमाएगा पाँच बोलेगा, उसमें भी पाँच में चोरी कर लेगा टैक्स। बात समझ गए कि इरादा होता है ना, इरादा गड़बड़ा जाता है, उसको लगता है इतना भी क्यों देंगे, चलो हाँ काट लो इसमें भी। लेकिन अगर हर साल ऑडिट हो रहा है तो ऐसी स्थिति में टैक्स चोरी करना पॉसिबल नहीं है। आगे बोल रहा है कैपिटल इरेजन, पूंजी मेरा डूब नहीं सकता है। अगर हर साल ऑडिट हो रहा है तो पूंजी डूबने का चांस बहुत कम रहेगा, आपका पूंजी सुरक्षित रहेगा, सेफ रहेगा। कि पूंजी क्षरण उसको हम लोग बोलते हैं, पूंजी क्षरण से सुरक्षा, यानी कैपिटल डूबने का चांस कम है। अगर ऑडिट नहीं कराएंगे तो दिक्कत है। और फिर बोलता है जस्टिस टू इन्वेस्टर्स, हम निवे-, निवेशक के साथ जस्टिस करते हैं, न्याय करते हैं कि भैया हम अगर आपका पैसा लिए हुए हैं, हम बिज़नेस चला रहे हैं, आप मेरे बिज़नेस को कभी देखने नहीं आते, आपको पता भी नहीं कि हम कैसे बिज़नेस चला रहे हैं, लेकिन हम बताएंगे आपको कि हमारा बिज़नेस कैसा है और उसके लिए हम ऑडिट कराएंगे और ऑडिट करके रिपोर्ट आपको देंगे और देख लीजिए कि हम गंगा जल की तरह पवित्र हैं कि नहीं है। मालूम है कि नहीं? ऑडिट रिपोर्ट अगर किसी के हाथ लग गया, भले ही इस दुनिया का सबसे बेईमान आदमी हो, लेकिन ऑडिट रिपोर्ट अगर उसके हाथ लग गया और ऑडिट रिपोर्ट में लिख दिया कि बढ़िया फ-, बढ़िया फर्म है, तो याद रखिएगा गंगा जल से भी ज़्यादा पवित्र हो जाता है, उस पर कोई शक नहीं कर सकता, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री शक नहीं करते। ये ऑडिट का पावर है। अगर चा-, सीए गलत करके पैसा लेके गलत किया है, पैसा लेके इस करप्ट आदमी को सही अगर दे दिया रिपोर्ट, तो भी इस दुनिया के सारे लोग उस रिपोर्ट पर भरोसा करेंगे। इतना पावर है सीए का, समझ गए? वो गंगा जल से छींटने से पवित्र हो ना हो तुम्हारा रिपोर्ट बिजनेस, लेकिन इसके लिख देने से रिपोर्ट या बिजनेस आपका जो है पवित्र हो जाएगा, लोग विश्वास कर लेंगे। और नीचे क्या है, श्रमिकों के लिए समुचित मजदूरी की माप। अगर ऑडिट कंटिन्यू होता रहेगा तो फिर लेबर का सही सैलरी तय होगा, क्योंकि ऑडिट में पता चलेगा ना कि भैया तुम सैलरी उचित दे रहे हो कि अनुचित दे रहे हो, तो वो भी तय हो जाता है। उसके बाद नीचे क्या लिखा है, reasonable price for the consumer, consumer के लिए प्राइस रीजनेबल हो जाएगा। और नीचे क्या है, evaluation of social cost and benefit, सामाजिक लागत और लाभ का मूल्यांकन आप कर पाओगे। अच्छा, ये कैसे होगा? समुचित मूल्य उपभोक्ताओं के लिए रीजनेबल प्राइस कैसे होगा? अभी हाल फिलहाल में आप जब दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी थी, कहानी सुना देते हैं, उसमें बिजली कंपनियां बोल रही थी कि हम घाटे में हैं और हम घाटे में हैं, इसके कारण सरकार से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमको बिजली के प्राइस बढ़ाने का मौका दे दिया जाए, यानी हम बिजली की कीमत बढ़ाना चाहते हैं। केजरीवाल जी आए, बोले कि नहीं ऑडिट कराओ सबका, और पाँच पाँच को ऑडिटर भेजो, एक कंपनी में पाँच ऑडिटर, एक से नहीं हो, कितना को खरीद लेगा, एक को खरीदेगा, दूसरा को कोई तो उसमें ईमानदार होगा, कट्टर ईमानदार एक भी मिल गया तो रगड़ देगा। पाँच पाँच चार्टर्ड को दौड़ाओ, और जब पाँच पाँच चार्टर्ड अंदर घुसा तो पूरा खंगाल के निकाला कि ये कंपनियां तो प्रॉफिट में चल रही।
बात समझ गए? तो ऐसी स्थिति में बताइए उपभोक्ता को नुकसान था कि नहीं? अगर सरकार ऑडिट नहीं कराती और डायरेक्ट बोल देती ठीक है बढ़ाओ जाओ रेट, तो कंपनियां लूट रही है, कमा रही है, ये सही था? वही यहाँ लिखा है उपभोक्ताओं के लिए समुचित मूल्य यानी रीजनेबल प्राइस तय कर दिया। अब बोला कि जब कंपनियां प्रॉफिट में चल रही है तो तुम रेट काहे बढ़ाया, रेट घटाओ। और आज देख रहे हैं सब्सिडी दी। तो ये चीज़ आपको समझना है कि अगर आप सही से चेक करेंगे, ऑडिट करेंगे तो सारी सुविधाएं आपके लिए है। अगर सही से ऑडिट नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका बिजनेस और आपके बिजनेस के मालिक जो है वो कहीं ना कहीं कस्टमर को डैमेज करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए लिखा है what is audit programme and how it is prepared. Audit programme क्या है? ऑडिट करने से पहले तैयार किया हुआ कार्यक्रम है। ऑडिट प्रोग्राम क्या है? एक लिखित योजना। देखिए लिखा है अंकेक्षण कार्यक्रम एक विस्तृत तथा लिखित योजना है जिसमें अंकेक्षक के कार्य की पूरी रूपरेखा दी होती है। यानी एक विस्तृत और लिखित योजना है जिसमें एक ऑडिटर क्या काम करेगा उसका पूरा रोड मैप तय रहता है। यह एक ऐसी लिखित योजना है जिसके अनुसार एक अंकेक्षक अपने कार्य का निष्पादन करता है, यानी इसी के अनुसार एक ऑडिटर अपना काम पूरा करता है ऑडिट प्रोग्राम के अंदर। आगे क्या लगता है, कोई भी अंकेक्षक कार्य करने के पूर्व अपना कार्यक्रम पूर्व में ही बना लेता है, यानी काम करने से पहले ही अपना प्रोग्राम बना लेता है कि हमको काम कैसे करना है, लिख लेता है एक पेपर में, पहले ये करेंगे, दूसरा ये करेंगे, तीसरा ये करेंगे, चौथा ये करेंगे। अच्छा, क्यों बनता होगा ऑडिट प्रोग्राम? ताकि कोई काम छूट ना जाए। समझ गए? आपको कोई काम दिया जाए, चार पाँच छः काम दिया जाए, देखिएगा बिना लिखे अगर आप कीजिएगा तो छूट दीजिएगा, पक्का छोड़ दीजिएगा। इसलिए बोलता है लिख के जाओ भाई। हम लोग के शादी शादी वगैरह विवाह के समय में क्या होता है, कार्ड बांटने के लिए दिया जाता है कि जाओ जाओ ये सब गांव में बांट लेना, बिना लिख के जाओ देखो कितने गांव छोड़ के आओगे। और जब डायरी में लिखा रहेगा तो एक गांव से निकलोगे तो बाहर चौक पर बैठ के खड़ा होके देखोगे हाँ ये हो गया, अब ये गांव है तो पता करो कि इधर से जाना है। इसका मतलब हम जो भी काम करके आएंगे परफेक्ट करके आएंगे, और हमको ये भी पता होगा कि हमको क्या काम हम कर चुके हैं और क्या नहीं किए, कौन सा गांव में हम बांटे हैं, कौन सा गांव में, सब कुछ हमको रात में पता चल गया ए टू जेड अगर हम लिख के चलेंगे तो। उसी तरह से ये लोग करता है, क्योंकि छः दिन सात दिन लगता है ऑडिट करने में। अब सोचिए कल आप कौन फाइल चेक करके आए, भूल गए रात में, अब फिर सुबह जाकर उसी फाइल को चेक कर रहे हैं, समय की बर्बादी है कि नहीं? तो क्यों ना हम लिख लें, जो फाइल चेक करेंगे साइन मारते जाएंगे कि ये चेक कर लिए, जो नहीं किए हैं वो साफ दिख रहा है कि हम ये फाइल चेक नहीं करें, मांगेंगे कंपनी से ये फाइल दो हमको चेक करना है। तो ये ऑडिट प्रोग्राम एक विस्तृत योजना है जो कि ऑडिट करने से पहले आपको बनानी होती है, जिसमें क्या-क्या बात हम लोग लिखेंगे। या पूरा परिभाषा दिया हुआ ऑडिट, अ, प्रोग्राम का, डेफिनेशन आप आराम से, ठीक है, बहुत सारा परिभाषा है, लिखते चलिए ऑडिट प्रोग्राम का। देखिए यहाँ लिखा है एक ऑडिट प्रोग्राम अगर स्टार्ट करना है तो क्या-क्या प्लान बनाएंगे। तो दो तरह का बिजनेस होता है, पुराना बिजनेस और नया बिजनेस। पुराना बिजनेस के लिए प्रो-, प्रोग्राम बनता ही नहीं, क्यों?
बताइए, अगर पुराना बिजनेस आपके हाथ लग गया तो पहले तो उसका प्रोग्राम आप बनाए होंगे ना। अगर मान लो पिछले साल हम जिसका ऑडिट कर रहे थे उसी में फिर भेज दिया, तो हमको दोबारा प्रोग्राम बनाने की जरूरत है या वही प्रोग्राम काम करेगा? तो पुराने वाले में तो दिक्कत नहीं है, वही प्रोग्राम काम कर जाएगा, लेकिन नए बिजनेस में जब जाओगे तो आपको प्लान बनाना पड़ेगा। तो यहाँ हम लोग नए बिजनेस का केवल डिस्कस कर देते हैं, पुराने वाले में पुराना प्लान ही काम कर जाएगा। तो नए बिजनेस में क्या प्लान बनाना पड़ेगा बताइए? सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग? तो सबसे पहले एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या ऑडिटर अपने नियुक्ति की जांच करेगा। वो चेक करेगा कि हमारी नियुक्ति सही से हुई कि नहीं हुई। पता चला हम ऑडिटर तो बन गए, सीए बन गए, जाके हमको अंकेक्षण करना है, तो हमारी नियुक्ति सही तरीके से नहीं हुई या हुई है, वो चेक करेंगे सबसे पहले। यानी सबसे पहले सीए अपनी नियुक्ति चेक करेगा कि उसकी नियुक्ति सही से हुई है नहीं हुई। दूसरा क्या है, कार्य क्षेत्र का निर्धारण करेगा कि मेरा काम क्या है, क्या हमको करना है और क्या हमको नहीं करना है, ये सब तय करेगा। तीसरा बोलता है संस्था के स्वभाव का अध्ययन करेगा, study of the nature of the organisation और इंस्टीट्यूशन। हम लोग स्टडी करेंगे उसके इंस्टीट्यूशन के स्वभाव का और उसके नेचर का कि भाई नेचर उसका कैसा है। कितने नेचर होते हैं इंस्टीट्यूशन के? तीन, प्रोडक्शन नेचर, ट्रेडिंग नेचर और सर्विस नेचर। तो तय कीजिए कि मैन्युफैक्चरिंग का काम करता है, सर्विस का काम करता है या ट्रेडिंग का काम करता है। फिर आप क्या करोगे, स्टडी ऑफ अकाउंटिंग सिस्टम, उसके अकाउंटिंग सिस्टम को पढ़िए कि जिस बिजनेस में हम ऑडिट करने जा रहे हैं उसका अकाउंटिंग सिस्टम क्या है, सिंगल है या डबल है, किस तरह से रखता होगा, कैश बेसिस है या एक्यूरल बेसिस है। फिर बोलता है उसके हिसाब किताब का लिस्ट लीजिए, कौन कौन खाता बनाता है उसका लिस्ट मंगवा लीजिए। तो देखो यहाँ लोग लिखा है obtaining the list of books of accounts, जितना खाता बनता है उसका लिस्ट मंगवाइए। अच्छा कौन देगा ये? कंपनी देगी, जिसका ऑडिट करने जा रहे हैं उसको फ़ोन कर दीजिए कि तुम अपना खाता का लिस्ट दो, तो वो आपको लिस्ट दे देगा। ये आपको पहले तैयार करना है, कंपनी में घुसे नहीं है, फ़ोन करके खाली सामान मांगते रहिए। उसके बाद है टेक्निकल नॉलेज भी आपके पास होना चाहिए। पता चला आप खाली ऑफलाइन जानते हैं, एकदम मैनुअल वाला आदमी है और उस कंप्यूटर में हाईटेक मशीन लगा हुआ है, हाईटेक सिस्टम लगा और आपको आता ही नहीं सिस्टम चलाने, तो ऑडिट कर पाइएगा? बोलता है आपको पूरा टेक्नोलॉजी का नॉलेज होना चाहिए। उसके आगे क्या लिखा है, ऑब्जेक्ट ऑफ द ऑडिट, ये भी आपको पता होना चाहिए कि ऑडिट का उद्देश्य क्या है। अच्छा क्या क्या उद्देश्य हो सकता है ऑडिट का? अब मान लीजिए कि कोई कंपनी इसलिए ऑडिट करा रही है कि उसका स्टॉक मिसमैच हो रहा है, तो कंपनी का क्या उद्देश्य है कि हमको स्टॉक ठीक ऑडिट करना है, तो वहाँ ज़्यादा फोकस किस पर रहेगा, स्टॉक ऑडिट पर। अब कोई बोला नहीं हमको कैश ऑडिट चाहिए, हमको स्टॉक ऑडिट से मतलब नहीं, तो उसका कैश ऑडिट होगा। कोई बोला नहीं हमको टैक्स ऑडिट केवल करना है, तो टैक्स ऑडिट होगा। कोई बोला हमको सिस्टम ऑडिट करना है, हमारा सिस्टम कैसा चल रहा है, तो सिस्टम ऑडिट होगा। तो पहले आप तय करोगे आपको किस चीज़ का ऑडिट कराना है। उसके बोलते हैं संस्था के अधिकारियों, ध्यान दीजिएगा क्या क्या मांगेंगे। सो हम गए नहीं हैं कंपनी में ऑडिट करने, उससे पहले हम ये सब चीज़ जानकारी ले लेंगे तब घुसेंगे ऑडिट करने। तो देखिए आप यहाँ तक तो ठीक है। अब आप जो संस्था के अधिकारी हैं, ध्यान दीजिएगा क्या क्या मांगेंगे। संस्था के अधिकारियों के नाम, कि भैया तुम्हारी कंपनी में कौन कौन ऑफिसर, उसका नाम दो हमको, उसका अधिकार क्या है वो लिख के दो कि भाई सर ये हमारा एक डायरेक्टर है, नाम ये है, इसका अधिकार ये है। बोला उसका सिग्नेचर दो।
अब मान लो कोई पेपर पर डायरेक्टर का सिग्नेचर होता है तो हम मिलाएंगे ना कि सिग्नेचर जो हमको भेजा है वही वाला है कि दूसरा है। कोई आदमी फर्जी भी तो साइन कर सकता है, तो पहले सिग्नेचर मांग लो, तुम सबका सिग्नेचर दो, उसी से जैसे परचेज मैनेजर का सिग्नेचर दो। अब कोई परचेज ऑर्डर है तो उसमें देखेंगे अगर सिग्नेचर तो परचेज वाला का है ही नहीं है, तभी ना गलती पकड़ाएगा। तो परचेज वाला का सिग्नेचर होना चाहिए ना, तो सबका सिग्नेचर मांगना है, उसका अधिकार मांगना है, उसका नाम लिखना है। उसके बाद क्या करेंगे, कर्मचारियों के बीच कार्य वितरण की जानकारी। हमको ये भी जानकारी दीजिए कि कौन वर्कर में क्या काम आप बांटे, परचेज मैनेजर कौन है, सेल्स मैनेजर कौन है, मार्केटिंग मैनेजर कौन है, सबके बारे में हमको जानकारी दीजिए कि किस वर्कर के बीच में, किस कर्मचारी के बीच में आपने कौन सा काम बांटा है। अब नीचे क्या लिखा है, आंतरिक रोक प्रणाली की जांच, इंटरनल चेक सिस्टम क्या है उसको चेक कीजिए। उसके बाद बोलता है to study previous accounting records, statement of profit and loss account and balance sheet. हम स्टडी करेंगे पिछला साल का accounting record, profit and loss और बैलेंस शीट को स्टडी करेंगे हम लोग कि भैया पिछला हिसाब किताब कैसा है तुम्हारा, जो है statement of profit and loss कैसा है और बैलेंस शीट कैसा है। कोई दिक्कत किसी को? उसके नीचे लिखा है टू, यहाँ टू यहाँ चला गया, to open a permanent audit file, उसके नाम पर एक अलग ऑडिट फाइलें खोल दो, उसी में उसका ऑडिट का सारा रिपोर्ट रहेगा। To study the essential document, जो ज़रूरी चीज़ है उसको स्टडी कीजिए उस कंपनी का। स्टडी ऑफ मैनेजरियल पॉलिसीज़ के मैनेजमेंट की क्या पॉलिसी उसको स्टडी करिए, अभी तक गए नहीं है, उससे पहले इतना प्लान बनाना पड़ता है। उसके नीचे प्रिपरेशन ऑफ ऑडिट प्रोग्राम, तब आप उसका ऑडिट प्रोग्राम बनाइए। और to determine the date of commencement of work, तब तय कीजिए कि हम किस दिन तुम्हारे घर आ रहे हैं ऑडिट करने, रिश्ता लेके, कोई दिक्कत है। और giving instruction to the employee, employee का इंस्ट्रक्शन दे दीजिए भैया ये काम करना अपना, जितने आपके पास ऑडिट करने के लिए वर्कर हैं सबको, ठीक है, इंस्ट्रक्शन दे दीजिए कि आपको ये सारे काम करने हैं। कहीं कोई दिक्कत है? अब क्वेश्चन में देखिए थर्ड, सॉरी ये क्वेश्चन, एक अंकेक्षक को अपने नियोक्ता के निम्न बातों का निर्देश जो है देना चाहिए, मतलब ये सब बात ध्यान रखना चाहिए। यहाँ एक एक करके सारे पॉइंट्स दिए हुए, इसको भी पढ़ सकते हैं आप। और जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो हम लोग अगले क्वेश्चन में देखेंगे, अगले लेक्चर में, यानी लेक्चर टू जब आएगा मॉडल पेपर का, तो आपको इसका क्वेश्चन नंबर फोर दिखेगा। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, एक बैंकिंग कंपनी का अंकेक्षण आप किस प्रकार करेंगे। एक बैंकिंग कंपनी का अंकेक्षण करते समय आप कौन-कौन सी बातों को ध्यान रखेंगे वो हम लोगों को यहाँ देखना है।